देखिए अभी इस video में एक सौ छप्पन का गुणनखंड करना सीखेंगे। फैक्टर्स ऑफ 156। देखिए गुणनखंड का मतलब क्या होता है, किसी भी संख्या को अपने अभाज्य संख्या के गुणा के रूप में लिखना। देखिए गुणनखंड करने के लिए आपको यहाँ पे चाहे एक सौ अट्ठावन दे दें, दो सौ दे दें, ये कोई भी संख्या दी जा सकती है, लेकिन आपका जो तरीका है वो समान रहेगा, तरीका नहीं बदलेगा। तो आपको क्या समझना है, तरीका समझना है। तो अभाज्य संख्याएं कौन सी होती है, दो, तीन, पाँच, सात, एक से लेकर दस तक की। तो शुरुआत करते हैं अपना दो से। इसमें दो का डिवाइड किया, कितनी बार गया, यहाँ साइड में लिख के आपको डिवाइड किया जा सकता है, सात बार गया और आठ बार गया, ठीक है। फिर इसमें दो का डिवाइड हो रहा है क्या, यस, कितना, तीन बार और नौ बार। फिर इसमें दो का डिवाइड हो रहा है क्या, नहीं हो रहा, लेकिन तीन का डिवाइड हो रहा है, कितना, एक बार और तीन बार। फिर आपका तेरह एक आगे देखेंगे प्राइम नंबर आएगा ग्यारह तेरह, तो तेरह में तेरह का डिवाइड आपका एक बार। तो एक सौ छप्पन के आपके पास गुणनखंड क्या आ गया, ये आ गया। दो कितनी बार है, दो बार, तीन आपका एक बार है, तेरह एक बार है। इसको ऐसे लिख सकते हैं कि दो दो बार है तो दो की घात दो, तीन एक बार है तीन की घात एक, तेरह एक बार है तेरह की घात एक। तो इस प्रकार से एक सौ छप्पन के हमें यह गुणनखंड मिल जाते हैं।